Hi everybody, welcome to Pragati Pat, my name is Pragati Mishra और यहाँ पर हम लोग कर रहा हैं सीटेट के सारे previous year paper की सीरीज तो कई सारे paper आपके हो चुके हैं, प्लेलिस में जाके आप देख सकते हैं इस particular वीडियो में हम लोग करेंगे सीटेट जुन 2011 का paper 1 जो आपका EVS का पार्ट है, 30 questions आपको मिलेंगे, सारे के सारे आंसर आयोग के उत्तरों द्वारा match किये हुए हैं तो आप यहाँ पर जल्दी से अपना revise कर सकते हैं आप यूट्यूब पर जाका playlist चेक कर सकते हैं, सीटेट पी वाई पी प्रगति मिश्रा बाकी जो subject wise playlist है, जैसे आपको किसी particular subject, EVS के ही 11 से लेकर के अभी तक के सारे paper देखने हैं तो वो किसारी किसे चेक करेंगे, वीडियो के end में मैं आपको बता दूगी बाकी ये Instagram handle and Telegram handle है, इस Telegram handle है यहाँ प्रगति पत्थ Teachers इसका link आपको description box में भी दिया हुआ है, यहाँ पर आप PDF पा सकते हैं चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है, तो subscribe करें, वीडियो को like करें और bell icon जरूर से प्रेस कर दें, ताकि आने वाला कोई भी notification आपसे miss ना हो चले बढ़ते हैं, पहले question कियो, यहाँ पर कुछ directions दी हुई है, answer the following questions by selecting the correct या फिर मोस्ट appropriate options, तो 30 मिट का आपका paper होगा और 30 questions होगे तो वटाफट से आपको करने हैं देखिए, यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपिक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है क्योंकि it has been observed that the process of digestion is faster inside the stomach than outside because चार options है, पाच्यकरस माशय के अंदर अमली होते हैं जबकि बाहर विचारी होते हैं the digestive juices inside the stomach are acidic while outside they are alkaline second the amount of digestive juices produced in the stomach in the presence of food is much more माशय के अंदर जो भोजन की उपस्तिति में पाच्यकरस का उत्पादन होता है वो बहुत ज्यादा होता है third the digestive juices when kept outside the stomach become inactive पाच्यकरस जब आमाशय की बाहर रखे जाते हैं तो निश्क्रे हो जाते हैं next the food is churned in the stomach thereby increasing the surface area for quicker enzyme action आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता जिससे उनकी सता का चितफल बढ़ जाता है और enzyme की क्रिया तेज हो जाती है तो यहां पर कौन सा option आपका सही हो जाएगा यहां पर आपका first वाला सही है यहां पर आपका option सही है the food is churned in the stomach thereby increasing the surface area for quicker enzyme action यह लास्ट वाला यहां पर सही था डीटेल्ड वीडियो आपको अगर डीटेल वीडियो देखना है तो उपर आई बटन में लिंक दिया रहेगा वहां पर मैंने डीटेल में भी आपको वाला जो है portion वो कराया है ईवियस का तो वहां से आप देख सकते हैं यहां पर हम रुख फटा फट बस question और answer इसका देखेंगे जो कि आयो के द्वारा दिया गया है answer पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में आप एक्षाकरत लंबे समय तक परिरक्षित किये जा सकते हैं क्योंकि cooked rice can be preserved for a longer time in a refrigerator because यहां पर कौन सा ओप्शन सही होगा चार ओप्शन दिये हुए हैं कम तापमान पर रोगाडू निश्क्री हो जाते हैं सेकेंड है रोगाडू कम तापमान पर नस्ट हो जाते हैं थर्ड है moisture content in the food is reduced at low temperature फूर्थ है refrigerators contain certain chemicals which kill the microbes तो यहां पर हो जाएगा आपका first वाला सही हो जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं next क्या है नीबू साधरन पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है क्यों क्योंकि 11 sinks in normal water but floats in salty water because the density of नमकीन पानी का घना तो साधरन पानी के घनातों से अधिक होता है नीबू का घना तो नमकीन पानी में अधिक होता है या फिर नीबू का घना तो नमकीन पानी में कम होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं salt water is more than normal water या फिर normal water is more than salt water या फिर lemon increases in salt water या फिर क्या है lemon decreases in salt water कौन सा वाला सही हो जाएगा यहां पर यहां पर हमारा जो option है वो सही हो जाएगा first वाला जो नमकीन पानी है इसका घना तो साधार पानी के घना तो से अधिक होता है नमकीन पानी का घना तो साधार पानी के घना तो से अधिक होता है क्योंकि उसमें नमक भी मिला रहता है तो जितने भी molecules बीच में बचे हुए थे मतलब जितना भी molecules के बीच space बचा हुआ था वो आपका salt ले लेता है तो इसलिए उसका density जादा हो जाता है नमकीन पानी का और इसलिए क्या होता है इसलिए नीम्बू साधार पानी में डूब जाएगा ठीक है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहेगा क्योंकि उसका घनत्व जादा होगा density जादा होगी next देखिए रक्त की जाँच द्वारा किसकी उपसिते से malaria की पहचान होती है रक्त में छटिग्रस ती अकरत कोशिकाओं की रक्त में मच्छर के लारवे लाल रक्त कोशिकाओं में मच्छर के अंडे या फिर लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया पर जीवी यानि की प्लास्मोडियमा तो यहाँ पर यह वाला फोर्ट वाला उप्शन से हो जाएगा malaria can be detected by testing the blood for the presence of प्लास्मोडियम in red blood cells तूटता तारा एक उलका है तूटता तारा यानि की उलका क्या है a shooting star is चमकता पिंड जो वायूमंडल में एक समान गती से चलता है एक तारा जिसके सिरे पर पूँच होती है उलका आप जो प्रत्वी के वायूमंडल में प्रविश करते ही आग पकड़ लेता है या फिर एक समान गती से चलने वाला तारा इंग्लिश में देख लिजे shining object which moves with a constant speed in the atmosphere star with a tail at the end metroid which catches fire as it enters the earth's atmosphere और फोर्थ है star which moves with a constant speed तो यहाँ पर third वाला सही हो जाएगा दुर्गा एक गाउं में रहती है और लकडी या गोबर के उपले का इंदन इस्तमाल करते हुए चूले पर खाना पकाती है पिछले तीन महीनों से उसे तेज खासी आ रही है इसका कारण क्या हो सकता है दुर्गा लिव्स इन विलेज और चूले उन चूला यूजिंग वूड और काउड डंक जिसे अर्दन स्टोव भी कहते हैं चूले को शी हैस बीन सफरिंग फ्रम सीवियर कफ फॉर दा लास्ट त्री मन्स दिस में भी द्यू टू दा चार ओप्शन दिये हुए हैं पहला है इंदन के जलने से उत्पादित कारण मोनो अक्साइड जाउसकी स्वशन नली में जमा हो गई होगी कारण मोनो अक्साइड प्रडूस बाइ बर्निंग फ्यूल विच में have been deposited in our respiratory tract सेकंड क्या शूट स्वश्ट प्रडूस बाइ बर्निंग दफ्यूल विच में have been deposited in our respiratory tract जलते वे इधन से उत्पादित काला धुआ जो उसके पिश्वसन नली में जमा हो गया होगा थर्ड है जलते हुए एधन के दुएंसे ऐलर्जी हो गई होगी फोर्ट क्या है उसकी जोपड़ी के अंदर और बाहर प्रदूशर और उसकी वृद्धावस्था ठीक है old age and pollution और थर्ड ऑप्शन क्या था smoke produced by burning fuels which may have caused her caused her allergy तो यहां पर कौन सा सही है यह वाला क्यों सही है वो मैंने explanation में आपको बताया था आई बिटन में लिंक दिया रहा है का यह वीडियो पूरा देखने के बाद आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं ठीक है अब next देखेंगे क्या है एक पुरुश जिसका रक्त O है एक A रक् फिर्स चाहिल्ड ब्लड ग्रूप O is 50%, 100%, 25% या फिर 75% तो यहां पर सही हो जाएगा आपका 50% The difference between boiling and evaporation क्वाथन और वाश्पी करण में अंतर है क्वाथन से जलकी अवस्था बदल जाती है जबकि वाश्पी करण में नहीं बदलती Boiling cause a change of state of water while evaporation doesn't Second evaporation can take place at any temperature while boiling cannot वाश्पी करण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि वाश्पी क्वाथन नहीं Third boiling causes reduction in volume of liquid while evaporation doesn't क्वाथन से द्रव का आतन कम हो जाता है जबकि वाश्पी करण में नहीं होता है Fourth क्या है changing of boiling liquid into vapor can be seen but evaporation cannot be seen क्वाथन में द्रव से वाश्प में परिवर्दन देखा जा सकता है जबकि वाश्पी करण देखा नहीं जा सकता तो यहाँ पर सही जवाब आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर सही जवाब आपका हो जाएगा Second वाला ठीक है वाश्पी करण किसी बितापन पर हो सकता है जबकि कौथन नहीं क्योंकि boiling 100 पर ही होती है आपको पता होगा ठीक है वाश्पी करण तो किसी पर भी हो सकता है Next देखिए एक किसान दाने को भूसे से अलग करना चाहता है जिस प्रक्रिया से यह अलग किया जा सकता है इन 5 मिनाट्स वाली प्लेलिस जाकर आप चेक कर सकते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा थ्रेशिंग विनोइंग निश्पावन हार्वेस्टिंग फसल के कटाई या फिर हैंड पिकिंग तो सई जवाब यहां पर हो जाएगा थ्रेशिंग ठीक है यह मैंने आपको एक्स्प्लेइन किया है एक्स्प्लेनेशन वाले वीडियो में तो वो आप आई बटन पर जाकर देखेंगे तो वो आप आई बटन पर जाकर इस वीडियो के बाद देख सकते हैं ग्रामिट छेत्रों में गाय के गोबर से जोपड़ी की दिवारों और फर्ष को लीपा जाता है उन्हें किस लिए? In rural areas, the cow dung is used to coat the floor and walls of huts to make them smooth and clean, make them rough to increase friction, खुर्दरा और घर्षन बढ़ाने के लिए, give a natural color to the floor, फर्ष को प्रैक्रितिक रंग देने के लिए, फिर keep the insects away, कीटो को दूर रखने के लिए, सही जवाब या पर है, चिकना और साफ बनाने के लिए Next, देखिए, Meera और दिव्या छोटी लड़किया है, Meera समूसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या समूसे पसंद करती है, जिसमें लाउह तत्व की कमी है Meera और दिव्या को निमनले कित में से कौन सी बिमारिया होंगी Meera और दिव्या यंगल्स, Meera लाइक्स तो एट समूसा, कटलेट और बेड, दिव्या और दाहदा हैंट टेक्स अन आइरन डिफिशियन डाइट, विच और फॉल्विंग दिव्या और दिव्या लाइक्ली तो पहली वाली जो है, उनको होगा मुटापा दूसरी वाली को ए तो second option यहाँ पर सही हो जाता है, मुटापा और अनीमिया, विटमिन ऐसे पदार्थ हैं जो, vitamins are substances, पहला option required as medicines to make us healthy, स्वस्त रहने के लिए दवाई की रूप में लिये जाते हैं, second है, that build muscles to keep us strong, पेशियो का विकास करके हमें ताकतवर बनाते हैं, third है, required in small quantities to prevent deficiency disease, हीनता जन् होडी मात्रा में आवश्यक है, और चौथा है, that increase our metabolic rate leading to loss of weight, हमारी उपाप अच्छा है, दैर को बढ़ा कर भार में कमील आते हैं, तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, third हीनता जन्ने रोगों में, रोगों से बचाव के लिए थोडी मात्रा में आवश्यक है, required in small quantities to prevent deficiency disease, next देखिए, किसी की नेतरितों में चिपको आंदोलन को बल मिला, चिपको movement was strengthened under the leadership of, चार ओप्शन्स है, अमरिता देभी विष्णोई, मेधा पाटकर, एके बैनर जी या फिर सुन्दरलाल बहुगुणा, सही जवाब क्या हो जाएगा, सुन्दरलाल बहुगुणा next देखिए, रानी अपने घर का कूडा नीचे दर्शा है, तरीके से दो धेरियों में अलग करती है, रानी separated the garbage from the house into two piles as shown below, एक बाल्टी में वो क्या रखती है, केले का चिलका, सब्जियों के चिलके सूकी पतिया, दूसरी में क्या रखती है, जैम की बोटल, सॉस की बोटल और उपयोग में लाई गई टूथपेस, ट्यूब और प्लास्टिकी की खिलाओन है, तो किस आधार पर उसने कूडा अलग किया, फर्स्ट है, can be decomposed, cannot be decomposed, अब घटित होने वाले है, अब घटित नहीं होने वाले है, दूसरा, can be recycled, not, cannot be recycled, पुना चक्रन किया जा सकता और थर्ड है, our household, industrial waste, घरेलु कच्रा, अधयोगी कच्रा, फोट है, have a door, are a doorless, दूरगंद है, दूरगंद रहीत है, तो अब घटित नहीं होने वाले क्या जार पर उसने किया है, नेक्स्ट, an egret bird is often seen on buffalo's back, this is because the egret, भैंस की पीट पर अकसर बगुला दिखाई देता है, ऐसा क किसले होता है, पहला, loves to sing while sitting on buffalo's back, भैस की पीट पर गाना पसंद करता है, second, rests after flying for a while, उड़ने के बाद थोड़ा आराम करता है, third, feeds parasites on the buffalo's back, भैस की पीट पर परजीवी कीट खाता है, चौथा, feeds on insects present in the grass, घास में पैजाने वाले कीट खाता है, तो यहाँ पर third वाला सही था feeds on parasites on the buffalo's back, भैस की पीट पर परजी भी खाता है, ठीक है, next देखिए, आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए, 15 questions हमारे यहाँ पर हो गए है, अब next 15 questions हम लोग देखेंगे, निमली कितमे से कौन सा प्रात्मी की स्तर पर पर्यावरण अध्यान पढ़ाने का उदेशन नहीं है, which of the following statements is not an objective of teaching EVS at the primary level, पहला है, प्राकृतिक व सामाजिक वातावरण के बारे में उच्छुकता जगाना, arouse curiosity about the natural and social environment, second है, engage in exploratory and hands-on activities that lead to the development of cognitive and psychomotor skills, बच्चों को खोजने की क्रियाओं में लगाना तता व्या वहारी करियाओं करवाना, जो संग्यान अत्मक और मन चालक कौशलों के विकास में सायक होती है, next है, to load, learners with terms and definitions for assessment, बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाशाओं को बोज डालना, और last क्या है, जीवन और पर्यावरन से सरोकार रखने वाले मुल्यों को आ learners with terms and definitions for assessment, next किया आया question, पर्यावरन अध्यान की पाटे पुस्तक में रेल्वे टिकट का एक नमूना दिखाना, the idea of showing a sample of a railway ticket in the EVS test book is two, option one, give the students an idea of the rail fare, बच्चों को रेल के गिराय के बारे में बताता है, second, provide them knowledge of various abbreviations used in the ticket, टिकेट में प्रयुक्त विभी निसंद्चिपता अक्षरों का ग्यान उपलप्त कराता है, next, enhance the skills of students to arrive the conclusions, निसकर्ष पर पहुँचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है, next, give them an opportunity to interact with real information and develop the skill of observation, बच्चों को वास्तविक जानकारी संता करिया करने का अफसर देता है साथ ही अब लोकन की कुशलता का विकास करता है, तो सही जवाब हैं आपर क्या होगा, fourth वाला आपका हो जाएगा, ठीक है, अंता क्रिया करने का अफसर देता है, next question, the concept of seed germination can be taught best by बीज, अंकुरन की अवस्ता को इस तरह सबसे बहतर तरीकी से पढ़ाया जा सकता है, पहला कक्षा में अंकुरित बीजों को दिखाना और अंकुरन की प्रक्रिया को सपस्ट करना, sowing germination of seeds to the class and explaining the process of germination, दूसरा presenting the germination stages through drawings on the board, बोर्ड पाचित बनाते अंकुरन की चरणों को प्रदशित करना, third है asking the students to perform an activity to sow seeds, observe different stages and draw them, sowing photographs of seed germination, तो मतलब ये चार हो गए आपके, हिंदी में देख लिज़े बीज़ों ने अंकुरन के विभीन चरणों का अवलोकन करने और उनका चित बनाने की गतिविदी को बच्चों को निश्पादित करने के लिए कहना, या फिर चौथा है अंकुरित बीज़ों की फोटो दिखाना, तो third वाला सही था यहाँ पर, क्योंकि बीज़ों ने अंकुरन के विभीन चरणों और अवलोकन करने, उनका चित बनाने की गतिविदी बच्चों को निश्पादित करने के लिए कहना, मतलब एक एक एक्टिविटी उनको आप दिखा रहे हूं, ठीक है, और बाकी अलग-अलग चित्र गतिविदी वो करेंगे तो जादा सीखेंगे, नेक्स्ट देखिए, पर्यावरान अधियन की पार्टी पुस्तक में पहलिया शामिल करने का, निमले कितमे से कौंसावदेशन नहीं है, तो नेगेटिव क्वेशन जा रहा है, विच वन अफ फॉलेंग इस नौट देखिए, पहला है, पहला है, तो डेवलप क्रिटिकल थिंगिंग अबिलिटी इन थे स्टूडेंट्स, बच्चों में आलोचनात्मक चिंतन शक्ति विक्सित करना, दूसरा, तो डेवलप रीज तो डेवलप क्यूरियोसिटी एन अबिलिटी टू थिंग क्रियेटिविली, स्रिजनात्मक चिंतन की योगिता और उचुकता का विकास करना, तो पहला वाला सही हो जाता, बच्चों के मस्तिश को ब्रहमित करना और उन्हें इस ब्रहम का आनन्द उठाने देना, ये वाला तो दा जू, तो दा जू, तो दा जू, विच अगर में जन जानवरों को वे देखेंगे, उनकी फोटो है के तृत करना, तेक देर ड्राइंग बुक्स अलाउंग विद देम तो ड्रॉ वाट दे सी एड जू, चिड़े अगर में उन्होंने जो देखा, उसका चित बनाने क जाना, तो यहाँ पर थर्ड वाला गलत है, खाने की सामगरी नहीं लेके जानी चाहिए जू में, पहला क्या है, एड दा प्राइमरी स्टेज असेस्मेंट शूड कंसे आफ, प्रात्मे के स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए, क्या पहला, continuous and unstructured teacher observation to be shared with learners and parents, शिक्षिक द्वारा, सतत और असनरचनात्मक तरीके से किये गया है, अब लोकों को बच्चों और अभिभावकों के साथ बाटना, दूसरा है, formal tests and games done every week and recorded in the report card, प्रतेक सब्ताह, आपचारिक परिक्षाएं और खेल उन्हें प्रगति पत्र में दर यर अर्दवार्शिक और वर्ष के अंत में वार्शिक परिक्षाएं करवाना, next क्या है, home assignments and class assignments every week to rate young learners under the categories of pass or fail, छोटे बच्चों को उत्तेन अत्वा अनुत्तीन की शेडी के अद्दरगत आकने के लिए प्रतेक सब्ता, ग्रहकार और कख्षाकार की, कख्षाकार आकलन मे शामिल होना चाहिए, पूछ रहा है, ठीक है, तो home assignments and classes and assignments every week to rate young learners under the categories of pass or fail, तो इसका मतलब हुआ, छोटे बच्चों को उत्तीन और अनुत्तीन के रूप में बाटना हर सप्ता है, ग्रहकार और कख्षाकारे देकर, फोट में है, छोटे बच्चों को हर हफते, कख्षाकारे वग्रहकारे देकर, उन्हें pass और fail की category में बाटना, तो यहाँ पर एक तरीके से होगी labeling, तो फोट फ़ल आपका हो जाएगा, एकदम गलत, सही जवाब क्या होएगा, continuous and unstructured teaching observations to be shared with learners and parents, शिक्षक द्वारा सतत और अस अनरचनात्मक तरीके से किये गए अब लोगन को, बच् साथ, continuous and unstructured teacher observations to be shared with learners and parents, शिक्षक द्वारा सतत और अस अनरचनात्मक तरीके से किये गए व्लोगन को, बच्चों और अब भाविकों के साथ बाटना, next देखिये, simple experiments and demonstrations can be performed in the EBS class, पर्यावरन की अध्यान की कक्षा में सरल प्रयोग और निर्देशन किये जा सकते हैं, पहला to enable children to learn on their own and sharpen their observation skills, बच्चों को स्वयम सीखने के योगी बनाने और अवलोकन करने के लिए, second क्या है, to follow what is being done in the senior classes, उच्च कक्षाहों में क्या किया जाता है उसका अनुकरन करने के लिए, third, to discuss ideas, record and analyze observations on the basis, बच्चों द्वारा पुछे के प्रशनों पर अधारित विचारों पर चर्चा करने तथा उनका विचलेशन करने के लिए, fourth, क्या है, to control the students, to ensure discipline in the class, कक्षाह में अनुशासन को सुनिश्चित करने ही, तो बच्चों को नियांतित करने के लिए, सही जवाब क्या हो जाएगा, पहला, to enable children to learn on their own and sharpen their observation skills, next question, दत्यकारे के संबद्ने में इमलिकि classwork followed by homework every day to provide variety and practice, प्रते दिन विविदता और अभ्यास कराने के लिए, कक्षाकारे और फिर ग्रहकारे के रूप में दत्यकारे देने किया विशकता है, second, assignments should be the only method of assessment, दत्यकारे आकलन का एक मात तरीका है, third, assignments provide learners an opportunity to search for information, construct their own ideas and articulate them, दत्यकारे बच्चों को सूचना खोजने और अपने विचारों का निर्माण करने और उन्हें उच्चारित करने का अफसर प्रदान करता है, fourth, assignments can be done by parents, brothers or sisters depending on the talent that they possess, दत्यकारे अभिभाव को भाईयों या बहनों द्वारा में किशमता के अनुसार किया जा सकता है, साही जवाब कौन सा होगा, third, दत्यकारे बच्चों को सूचना खोजने और विचारों का निर्माण करने और उन्हें उचारित करने का अफसर प्रदान करता है, next, देखिए, मांचित्र पढ़ने के लिए, आविश्र कौशल में शामिल है, क्या, the skills required to read a map include, drawing और painting में लक्षन कुशलता, excellent drawing and painting skills, second, ability to use calculations and sketch positions on a globe, globe पर इसे दिदर्शाने के लिए, sketch और गढ़नाओं का अप्योग करने की योगिता, third है, excellent communication skills to draw out the expressive ability, अभी व्यक्तात्मक योगिताओं को बाहर निकालने के लिए, विलक्षन संप्रेशन कौशल, next, ability to understand relative positions of places, distances and directions, इस्तान, दूरी और दिशाओं की सापेक्षिस्ति को समझने की योगिता, सही जवाब फोर्थ वाला ही है, इस्तान दूरी दिशाओं को सापेक्षिस्ति समझने की योगिता, next, देखिए क्या है, परियावर रधियन की कक्षा में अवधारना को सपस्ट करने के लिए, कविता और कहानी का प्योग करना, बहुत जादा important question है, बहुत बार पूछा जाता है, the use of poems and storytelling to explain concepts in an EVS class helps too, पाट को आने दुदायक और रोचक बनाने में मदद करता है, make the lesson enjoyable and interesting second, इस्तानी एवं विस्ष इस्तर की पर संसार की प्रकरजी को खोशने और कलपना करने में, मदद कलपना करने की योगिता का विकास करने में मदद करत है, promote the ability to imagine and explore the nature of the world at the local and global level, third, बच्चों में विद्यमान भाशिक एवं सांस्कृतिक विधिता को ध्यान में रखता है, take care of the language and cultural diversity among learners, fourth, क्या है, उचित दिशा में बच्चों की उर्जा को संकहिंद्रित करता है, channelize the energies of the students in the right direction, तो यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा, देखिए अगर आप भाशा, हिंदिया फिर English language में कर रहे हो, इस question को, तो वहाँ पर पहला सही होगा, बट यहाँ पर EBS में कौन सा सही होगा, second वाला, ठीक है, इस्थानी और विश्व इस्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कलपना करने की योगिता पर विकास करने में मदद करता है, next question, बच्चों को विभिन प्रकार के इंदनों से परचित कराने के लिए सिख्षक, to make children aware of different kinds of fuel, a teacher can, पहला, show pictures of fuels on a chart, चार्ट पर इंदनों के चित्र प्रदशित कर सकता है, next, ask children to list different fuels, बच्चों से विभिन प्रकार के इंदनों की सूची बनाने के लिए कह सकता है, third, show some samples of fuels in the class, कक्षा में कुछ इंदनों के नमूने दिखा सकता है, fourth, I discuss with children about possible kinds of fuel that can be used for cooking along with a short film, एक लगू फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तमाल होने वाले संभावित इदन के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है, तो fourth वाला ही सही है यहाँ पर option, next, देखिए, परेवर एन दिन के कक्षा में बच्चों के व्यक्तिकत अनुभवों को मातो देना सिक्षक को लाब पहुंचाता है, Giving importance to individual experiences of the children in an EVS class will benefit for the teacher, पहला, to know unique experiences of the children, बच्चों में के विशिष्ट अनुभवों को जानने में, second, to help and improve the language and communication skills of the children, बच्चों की भाशा और संप्रेशन को शलता को सुधारने और परिमाजित करने में, third, to connect the subject to the learner's experiential world and promote reflection and learning, विमर्श के बच्चों के अनुभव संसार से जोडने और विमर्श वा सीखने को बढ़ावा देने में, fourth, to save her energy as children enjoy talking, उसकी उर्जा बच्चाने में क्योंकि उन्हें बच्चे बातचीत करना पसंद करते हैं, सही जवाब है third, विमर्श को बच्चों के अनुभव संसार से जोडने और विमर्श वा सीखने को बढ़ावा देने में, next question देखे, निमने लिकित में से कौहन सापरात्मेक विद्याले में परेवर अन ध्यान पढ़ाने का उदेशनी रूपित है, which of the following represents one of the objectives of teaching EBS at primary school, पहला, बच्चों को तक्नीकी शब्दावली और परभाशाओं से परचित कराना, to make learners aware of technical terms and definitions, second, to assess technical terms related to EBS परेवरन अध्यान से सम्मदित तक्नीकी शब्दों का आकलन, third, to inform the learners about the books they should read to expand their knowledge, अपनी ग्यान का विस्तार करने के लिए बच्चों को सूचना देना कि उन्हें कौन से पुस्तेके पढ़नी चाहिए, fourth, to connect the experiences of the learners in the school with the outside world, विद्याला में बच्चों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना, सही जवाब कौन सा हो जाएगा यहां पर fourth वाला, विद्याला में बच्चों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना, लेकि मैंने आपके को सीटेट फर्स्ट बाहर में ही क्लियर करने के लिए कुछ बोक्स रिकमेंड की है, अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो बेस्ट बुक्स भाई प्रेकति मिस्टा यूट्यूब पर सर्च करिए, या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर लिजेगा, वहाँ पर मैंने यूपी टेट के लिए, सुपर्टेट, सीटेट के विए सभी के लिए बेस्ट बुक्स बताई हैं, और कुछ पांच किताबे मैंने असे भी बताई हैं, जो आपके हर एक टीचिंग एक्जाम्स में बहुत इंपोर्टेंट रहेंगी, और डीपली आपको सब्जाट की नॉलेज हो जाएगी, ठीक है, तो, नेक्स्ट क्वेस्टन देखिए, किसी विद्याले ने राजस्थान के लिए कक्षा पांच के बच्चों के श्राक्षिक ब्रहमड की योजना बनाई, ब्रहमड के दौरन आपकी क्या पेक्षा है रहेंगी, A school planned an educational trip for class 5th students to Rajasthan. What would be your expectation from the children during the visit? पहला, they should enjoy themselves, उन्हें आनन्द उठाना चाहिए, दूसरा, they should observe keenly, make notes and share their observations with other students and the teacher. उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए, टिपड़ियां दर्च करने चाहिए, और बाकी बच्चों जाता सिख्षक के साथ अवलोकन को बाटना चाहिए. 3rd, they should note down their questions if any and ask parents after reaching home. यदि उनके कोई प्रेशन हों तो उन्हें दर्च कर लेना चाहिए और घर पहुँचने के बाद अभी भावकों से पूशना चाहिए. Next, they should observe everything without asking questions about it. चीजों के बारे में बिना कोई प्रेशन किये, सभी चीजों का अवलोकन करना चाहिए. तो सबसे बेस्ट है, आपर 2nd वाला सिख्षक के साथ अवलोकनों को बाटना चाहिए. और पूछना चाहिए questions, teachers. Next, देखे, दोपहर के भोजन अवकाश के बाद, पर्यावर अध्यान पढ़ाते से में आप ये पाते हैं कि बच्चें पाठ मेरुची नहीं ले रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? After the lunch break, while teaching EBS, if you find that students are not taking interest in the lesson, what would you do? पहला, use audio-visual aids based on the multiple intelligences to make the lesson interesting. पाठ को रोचक बनाने के लिए बहु आयामी, बुद्धी पर आधारी, दरशे श्रवे सामग्रियों का प्रयोग करेंगे. Second, change the topic immediately. प्रक्रण को तुरंद बदल देंगे. Third, take the children out to play in the ground. बच्चों को बाहर मैदान में ले जाकर खिलाएंगे. Fourth, ask them to put their heads down on the desk and relax. बच्चों से कहेंगे, वो डेस्क पर सर रख कर आराम करें. तो सही कौन सा यहां पर? First वाला. Part को रोचक बनाने के लिए श्रवे दर्शे सामग्री का प्रयोग करेंगे. तो यह आपके 30 questions हो गया, 2011 के, जो की आयोग ने answers दिये थे, उसकी according मैंने आपको यहां पर सारे answers बताएं. और जो बाकी playlist है, subject while playlist आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं, CTAT PYP by प्रगतिमिश्टा, इसमें आपको paper 1, paper 2 हर एक subject मिलेगा. और CTAT CDP, PYP by प्रगतिमिश्टा, इसमें paper 1, paper 2, CDP मिलेंगे. और इसी तरीके से आपकी यहां पर playlist का जो title है, वो मैंने लिख दिया, आप इस तरीके से सर्च कर सकते हैं. यह कुछ Instagram और Telegram है, Telegram का जो link है, वो आपको description box में भी दिया रहेगा, तो वहां से जाकर आप join कर सकते हैं. वीडियो को like करना मत भूलिएगा, और इस वीडियो को share करिए अपने friends के साथ, जो इस field में हो, चैनल को subscribe करके, bell icon ट्रस करना मत भूलिए, जिससे आपको हर एक notification मिलता रहा है. अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो comment जरूर से करिएगा. Thanks for watching.